Good morning children. आज हम lesson 15 Yes We Can के क्वेश्चन आंसर्स, एक्सरसाइज और वर्ड मीनिंग्स करेंगे। कॉन्फिडेंट, आत्मविश्वासी से भाग लेना, माउंटेनियर, पर्वतारोही, इंजर्ड, चोटिल हुआ, एम्प्यूटेटेड, अंग काट दिया, डिसेबिलिटी, विकलांगता। अब हम इस लेसन के क्वेश्चन आंसर्स करते हैं। Question 1, which event is going to be held in the school? School में कौन सा इवेंट होने वाला था? Answer, a sports rally was going to be held in the school. School में एक स्पोर्ट्स रैली होने वाली थी, खेलों की रैली होने वाली थी। Question 2, why was Shalu upset? Shalu दुखी क्यों थी? Answer, Shalu was upset because she feared that her leg injury might influence her performance. Shalu इसलिए अपसेट थी क्योंकि उसके पैर में चोट थी और उसको लगता था कि उससे उसका परफॉर्मेंस पर असर पड़ेगा। Who inspired Shalu to take part in the sports rally and how? किसने शालू को प्रेरित किया स्पोर्ट्स रैली में भाग लेने के लिए और किस तरह? Answer, Veena inspired Shalu to take part in the sports rally by giving examples of Arunima Sinha, Bharat Kumar and Sudha Chandran. Veena ने शालू को प्रेरित किया स्पोर्ट्स रैली में भाग लेने के लिए, उसको अरुणिमा सिन्हा, भरत कुमार और सुधा चंद्रन के एग्जाम्पल देकर कि कैसे उन्होंने डिसेबिलिटी के बावजूद बहुत सी ऊंचाइयां छुईं। Question 4, how did Shalu feel at the end of the story and what did she say? Shalu story के एंड में कैसा महसूस करती है और क्या कहती है? Answer, Shalu felt inspired at the end of the story and said that she could do it. Shalu को बहुत इंस्पिरेशन मिला, प्रेरणा मिली और स्टोरी के एंड में वो कहती है कि वो कर सकती है। Question 5, what lesson do you learn from the story? इस लेसन से हमें क्या प्रेरणा मिलती है? Answer, the lesson that we learn is where there is a will there is a way. हमें प्रेरणा मिलती है कि जहाँ चाह होती है वहाँ राह बन जाती है, यानी अगर हम कोशिश करें तो रास्ते बनते चले जाते हैं।
नेक्स्ट है write T for true and F for false statements. Shalu is good at racing. Shalu दौड़ने में अच्छी थी, तो ये हमारा ट्रू है। Veena is a good badminton player. Veena एक अच्छी बैडमिंटन खिलाड़ी है, ये भी हमारा ट्रू है। C Arunima Sinha is a basketball player, ये सही नहीं है। अरुणिमा सिन्हा वॉलीबॉल प्लेयर थी और बाद में डिसेबिलिटी के बाद वो माउंटेनियर बन गई, तो ये हमारा फॉल्स है। बास्केटबॉल प्लेयर वो नहीं थी। Bharat Kumar is a para swimmer. Bharat Kumar swimmer हैं, ये सही है, true. We all have some special qualities. हम सब में कुछ ना कुछ ख़ास बात होती है, ये भी सही है। नेक्स्ट है word power. Match the words of list A with their meanings given in list B. List A के वर्ड्स को उनकी मीनिंग से जो बी में दे रखी है मैच करना है। Participate means to take part. Excited बहुत खुश होना, इसका मीनिंग है थ्रिल्ड। इंस्पिरेशन प्रोत्साहित करना, इसका होगा मोटिवेशन, मोटिवेट करना। करेजस बहादुर, ब्रेव। फेमस मशहूर, ये होगा पॉपुलर। डिसेबल्ड मतलब कोई डिसेबिलिटी हो, अपंगता हो, तो ये हो गया handicap. Second, look at the pictures and encircle the games in the crossword puzzle. ये क्रॉसवर्ड पजल है हमारे पास और ये कुछ गेम्स की पिक्चर्स हैं, तो हमें वो पज़ल में ढूंढने हैं। ये बास्केटबॉल है, ये भी बास्केटबॉल है, तो यहाँ हमें मिला ये बास्केटबॉल। ये वॉलीबॉल है, तो ये हमें मिला वॉलीबॉल। फिर ये फुटबॉल है, तो ये फुटबॉल। ये टेनिस है, तो यहाँ, यहाँ है टेनिस। इसी तरह यहाँ पर ये है हॉकी।
और गोल्फ है ये। तो इस तरह तो ये पिक्चर में जो गेम्स दिखाई दे रहे हैं वो हमने सर्कल किए हैं। Football, baseball, swimming, golf, basketball, tennis, soccer, soccer football को ही कहते हैं, हॉकी, वॉलीबॉल। नेक्स्ट है language practice. Write short answers for the questions given below. Can a crow fly? क्या कौवा उड़ सकता है? तो कौवा तो उड़ सकता है, तो इसका आंसर हो गया yes it can. Can a dog ride a bicycle? क्या कुत्ता बाइसिकल चला सकता है? तो कुत्ता तो बाइसिकल नहीं चला सकता, तो इसका आंसर हो गया नो इट कांट। तो जो हो सकता है उसके लिए लिखेंगे यस इट कैन, जो नहीं हो सकता no it can't. Can a rat run? Rat तो दौड़ सकता है, चूहा तो दौड़ सकता है, तो हमारा आंसर होगा yes it can. Can a whale crawl? Whale मछली होती है, क्या वो क्रॉल कर सकती है, रेंग सकती है? तो इसका आंसर होगा no it can't. Can a monkey swing? क्या बंदर झूल सकता है? तो बंदर तो टहनियों पर झूलता ही है, तो हमारा आंसर होगा yes it can. Can a cat swim? क्या बिल्ली तैर सकती है? तो बिल्ली तैर नहीं सकती, तो हमारा आंसर होगा no it can't. Can a fox fly? क्या लोमड़ी उड़ सकती है? लोमड़ी नहीं उड़ सकती, तो आंसर होगा no it can't. Can a frog hop? क्या मेंढक कूद सकता है? तो इसका होगा यस इट कैन. तो ये हो गया can a rat run? Yes it can, rat दौड़ सकता है। Can a whale crawl? No it can't, whale जो है वो रेंग नहीं सकती। Can a monkey swing? Yes it can, monkey झूल सकता है। Can a cat swim? No it can't, बिल्ली तैर नहीं सकती। Can a fox fly? No it can't, fox या लोमड़ी जो है वो उड़ नहीं सकती। Can a frog hop? Yes it can, हाँ फ्रॉग जो है वो कूद सकता है। तो ये हमारा आंसर अगर यस में है तो यस इट कैन, नो में है तो नो इट कांट, और जो चीज़ें जो कुछ कर सकती हैं उसके हिसाब से हमें लिखना है।